नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं कि आपका खसरा नंबर अर्थात आपकी जो ज़मीन है वह आपके समग्र आईडी से जुड़ी है या नहीं जुड़ी है, उसको आप कैसे देखेंगे, कहां से देखेंगे, ये सब कुछ जानकारी मैं आज के वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल और आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी और इसी प्रकार की टेक्निकल जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको अगर आपके खसरे को समग्र आईडी से लिंक करना है तो इसके लिए आपको इस पोर्टल पर आना पड़ेगा, समग्र पोर्टल पर आना पड़ेगा और यहाँ से आप जो है आपके खसरे को समग्र आईडी से लिंक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका खसरा जो है आपने लिंक कर दिया और उसके बाद आप अगर देखना चाहते हैं कि आपका खसरा नंबर, आपकी ज़मीन जो है वह समग्र आईडी से लिंक हुई है या नहीं हुई, तो उसको आप कैसे देख सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको जाना पड़ेगा एमपी, तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा एमपी भू अभिलेख dot G O V dot in, इस साइट पर आपको जाना पड़ेगा और इसको आपको सर्च करना है। ठीक है, यहाँ पर सर्च करने के बाद में आपको क्या करना है कि इस पेज को थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करना है, ऊपर खिसकाना है। ठीक है, थोड़ा सा आप इसको ऊपर खिसकाइए। ठीक है, इस तरीके से थोड़ा सा इसको ऊपर स्क्रॉल कीजिए। उसके बाद में आपको क्या करना है कि ये जो भू अभिलेख जो है इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से एक नया पॉपअप खुलेगा। इसमें क्या करना है कि इस यस पर आपको क्लिक करना है। इस यस पर आप क्लिक करेंगे तो इसके बाद में एक नया पेज आपके सामने खुलकर आ जाएगा। इस पेज पर आपको क्या करना है कि इसको थोड़ा सा ऐसे ऊपर स्क्रॉल करना है। ऊपर स्क्रॉल करने के बाद में जिस ज़िले में आपकी ज़मीन है उस ज़िले को आपको चयन करना है। ठीक है, उस ज़िले को आपको चयन करना है, इस तरीके से चयन करना है। जैसे उज्जैन ज़िला है, ठीक है, तो इस उज्जैन ज़िले को मैं यहाँ पर इसे चयन कर लेता हूँ। इसके बाद में आपकी जो तहसील है उसको यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है। जो भी आपकी तहसील है उसको सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद में आपको क्या करना है, गांव को सिलेक्ट करना है। जो भी आपका गांव है, जिस गांव में आपकी ज़मीन है उस गांव को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ से एक गांव को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको क्या करना है कि आप भूमि स्वामी से, खसरा नंबर से या प्लाट संख्या से उस नंबर को देख सकते हैं जो कि आपका नंबर है और वह वह नंबर जो है वह समग्र आईडी से लिंक हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर भूमि स्वामी से देख रहा हूँ। ठीक है, मैं यहाँ पर भूमि स्वामी से देख रहा हूँ। भूमि स्वामी से देखने पर किसी भी भूमि स्वामी को आप यहाँ से देख सकते हैं। ऐसे आप इसको ऊपर ऊपर स्क्रॉल करेंगे, ऐसे आप इसको ऊपर खिसकाते जाइए तो जिस भी भूमि स्वामी को आप देखना चाहते हैं उस भूमि स्वामी को आप यहाँ से देख सकते हैं और उसका खसरा नंबर भी आप यहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पर किसी भी भूमि स्वामी के नाम पर यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पर आपको खसरा नंबर सिलेक्ट करना है। खसरा नंबर आप सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में आपको क्या करना है कि ये कैप्चा कोड जो है इसको यहाँ पर आपको फिलअप करना है। जो भी कैप्चा कोड आपको यहाँ पर दिखेगा उसको यहाँ पर आपको लिखना है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बत्तीस छः सौ तीन। ठीक है, बत्तीस छः सौ तीन में यहाँ पर लिख देता हूँ। इसके बाद में आपको क्या करना है कि विवरण देखे पर क्लिक करना है। विवरण देखे पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से यहाँ पर ये ज़मीन खुलकर आ जाएगी। तो इसमें आपको क्या करना है कि खतौनी पर क्लिक करना है। इस खतौनी पर आप ऐसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने खतौनी खुलकर आ जाएगी और उस खतौनी में आप कहाँ पर देखेंगे उसको आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस तरीके से आपके सामने खतौनी खुलकर आ जाएगी। तो इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है, साफ अक्षरों में लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर ये कॉलम नंबर एक, दो और तीसरा कॉलम जो है इसमें लिखा है खातेदार, खातेदारों का आईडी क्रमांक, संयुक्त खाते की दशा में प्रत्येक खातेदार या उनके नाम सहित आईडी क्रमांक, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे कि ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर नाम लिखा हुआ है, सुरक्षा की दृष्टि से मैंने इसको ब्लर कर दिया है, ठीक है। और यहाँ पर जो है यहाँ पर आईडी नंबर लिखी हुई है, इसको भी मैंने सुरक्षा की दृष्टि से ब्लर कर दिया है, ठीक है। और यहाँ पर जो है आप ये खसरा नंबर जो है उस व्यक्ति का दिख जाएगा कि उसका खसरा नंबर क्या है, उसकी ज़मीन कितनी है और उसकी आईडी नंबर क्या है, ठीक है। इसको वापस से मैं ऊपर बता देता हूँ। ये आईडी नंबर जो है इसी कॉलम में देखिए, इसी कॉलम में ये आईडी नंबर यहाँ लिखा हुआ है और ये यहाँ पर लिखा हुआ है नाम सहित आईडी क्रमांक, ठीक है। तो अगर आपकी आईडी जो है आपके खसरे से लिंक हो चुकी है समग्र आईडी, तो आप इस प्रकार से देख सकते हैं। अगर आपका खसरा जो है वह आपकी आईडी से लिंक नहीं हुआ है तो यहाँ पर कुछ भी लिखा हुआ नहीं आएगा। अगर यहाँ पर एक से अधिक कृषक है तो सबकी आईडी जो है सामने यहाँ पर अलग अलग लिखी हुई आएगी। तो मैं विश्वास रखता हूँ कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।